हेलो दोस्तों, आज के इस video में bihar daroga new vacancy के बारे में बात करने वाले हैं कि bihar daroga की नई भर्ती 2022 में किस महीने आ सकती है, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट के इसके रिलेटेड कमेंट आ रहे थे कि bihar daroga की नई भर्ती 2022 में कब तक आएगी, और कुछ कैंडिडेट का ये भी कहना है कि 2022 में bihar daroga की कोई भर्ती नहीं आएगी। तो इस पर भी बात करने वाले हैं, आप लोगों को प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं कि bihar daroga की नई भर्ती 2022 में आएगी और 2022 में भर्ती कब तक आएगी ये भी आप लोगों को बताने वाले हैं। साथ ही आप लोगों को भर्ती से जुड़ा कुछ डिटेल में जानकारी देने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का अपडेट स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले bihar daroga के 2020 के नोटिफिकेशन के अनुसार कुछ डिटेल देख लेते हैं। सबसे पहले एज की बात करें तो एज अनारक्षित सामान्य कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम 20 वर्ष और अधिकतम 37 वर्ष रखा जाएगा। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम 20 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष रखा जाएगा। अनारक्षित सामान्य कोटि पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए न्यूनतम 20 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष रखा जाएगा। उसके बाद अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम 20 वर्ष और अधिकतम 42 वर्ष रखा जाएगा। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुषों एवं महिलाओं की अधिकतम आयु वही होगी जो क्रमशः अनारक्षित यानी कि जनरल कैटेगरी के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए निर्धारित होगी। उसके बाद हाइट यानी कि ऊंचाई की बात करें तो अनारक्षित सामान्य वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रखा जाएगा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के पुरुषों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 160 सेंटीमीटर रखा जाएगा। सभी वर्गों की महिलाओं के लिए न्यूनतम ऊंचाई 155 सेंटीमीटर एवं न्यूनतम वजन 48 किलोग्राम रखा जाएगा। वहीं अगर शैक्षणिक योग्यता यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप लोगों को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य रखा जाएगा। तो अगर आप लोग किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय से ग्रेजुएट हैं तो आप लोग bihar daroga फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें दो एग्जाम लिए जाएँगे, पहला पीटी एग्जाम, उसके बाद मेंस एग्जाम। पीटी एग्जाम यानी कि प्रारंभिक परीक्षा में टोटल 200 अंकों का एक पत्र होगा जिसमें प्रश्नों की संख्या 100 होगी, यानी कि एक प्रश्न 2 नंबर का होगा और इसमें सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दे से संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे और रिक्तियों के 20 गुना यानी कि जितने भी वैकेंसी होंगे उसके 20 गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन मुख्य परीक्षा के लिए यानी कि मेंस एग्जाम के लिए किया जाएगा। वहीं मेंस एग्जाम यानी कि मुख्य परीक्षा की बात की तो मुख्य परीक्षा में आप लोगों का 2 पेपर होगा। प्रथम पत्र 200 अंकों का समान हिंदी का होगा जिसके लिए 2 घंटे का समय दिया जाएगा और इसमें 100 प्रश्न रहने वाले हैं।
और ये क्वालिफाइंग नेचर के एग्जाम होंगे। इसमें आप लोगों को कम से कम 30% अंक लाना अनिवार्य रखा जाएगा। उसके बाद द्वितीय पत्र यानी कि सेकेंड पेपर भी 200 नंबर का होगा, जिसमें कुल प्रश्नों की संख्या 100 होगी और इसके लिए भी आप लोगों को दो घंटे का समय दिया जाएगा। द्वितीय पत्र यानी कि सेकेंड पेपर सामान्य अध्ययन का होगा, जो सामान्य विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित एवं मानसिक योग्यता जांच संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसी के आधार पर मेरिट बनेगा। उसके बाद मुख्य परीक्षा यानी कि मेंस एग्जाम के आधार पर रिक्तियों के छः गुना यानी कि वैकेंसी के छः गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन पीटी के लिए होगा, यानी कि फिजिकल टेस्ट के लिए होगा। उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में सफल अभ्यर्थियों का मेरिट मेंस एग्जाम में लाए गए नंबर के अनुसार बनेगा। तो आप लोगों को bihar daroga के 2020 की भर्ती के अनुसार कुछ डिटेल में जानकारी दिए। तो अब चलिए देखते हैं कि bihar daroga की भर्ती 2022 में कब आएगी और कितने पदों पर आएगी। तो सबसे पहले आप लोग ये पेपर कटिंग देख सकते हैं। ये पेपर कटिंग उन कैंडिडेट के लिए जो कहते हैं कि bihar daroga की 2022 में भर्ती नहीं आएगी, तो ये पेपर कटिंग आप लोग देख सकते हैं। इसमें दिया गया है कि पुलिस 2024 तक हर साल 10 से बारह हजार भर्तियां दौड़ के साथ पढ़ाई में भी अभी से लग जाएं। आगे कहा गया है कि दरोगा और सिपाही की बहाली होने वाली है, इसके लिए अभी से दौड़ के साथ साथ पढ़ाई में भी लग जाएं। सिपाही के लिए इंटर व दरोगा के लिए स्नातक पास होना जरूरी है। सरकार ने बिहार में पुलिस पब्लिक का अनुपात प्रति एक लाख की आबादी पर कम से कम 125 करने का लक्ष्य रखा है। वर्तमान में एक लाख पर अट्ठासी पुलिसकर्मी है, जबकि राष्ट्रीय अनुपात 145 है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर वर्ष 2024 तक पुलिस पब्लिक अनुपात ठीक करना है, इसलिए प्रत्येक वर्ष बिहार में आठ से दस हजार सिपाही और पंद्रह सौ से दो हजार दरोगा की बहाली संभव है। तो ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि बिहार में पुलिस पब्लिक अनुपात कम से कम 125 किया जाना चाहिए। इसके लिए बिहार में 2024 तक हर एक साल बिहार पुलिस एवं bihar daroga की बहाली करनी पड़ेगी। तो अब इस पर कुछ कैंडिडेट कहेंगे कि फिर 2021 में भर्ती क्यों नहीं आई। तो bihar daroga की 2020 में जो 2213 पदों पर बहाली निकली थी, इसका एग्जाम ही 2021 के दिसंबर में लिया गया और 2446 पदों पर जो 2019 में भर्ती निकली थी, इनका ट्रेनिंग ही 2022 में शुरू किया गया है। तो सिर्फ भर्ती निकाल देने से नहीं होता है, उनका ट्रेनिंग भी करवाना पड़ता है और बिहार में ट्रेनिंग सेंटर की काफ़ी कमी है, इसलिए bihar daroga का 2021 में कोई भी भर्ती नहीं आई, लेकिन 2022 में bihar daroga की नई भर्ती जरूर आएगी। उसके बाद आप लोग कुछ दिन पहले का अपडेट देख सकते हैं, जिसमें दिया गया है कि पाँच वर्षों में सुधारा पुलिस पब्लिक अनुपात एक लाख आबादी पर अभी प्रति अस्सी पुलिस बल। पुलिस महकमे में पिछले दिनों दरोगा और सिपाही रैंक में हुई बड़े स्तर पर बहाली।
2022 के अंत तक इस तरफ प्रति एक लाख की आबादी पर पुलिस बल की संख्या बढ़कर चौरासी हो जाएगी। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ कहा गया कि पुलिस बल की संख्या को करना होगा दोगुना। बिहार को राष्ट्रीय औसत के मुताबिक प्रति लाख आबादी पर पुलिस की संख्या 155 या इससे थोड़ा ज़्यादा का अनुपात प्राप्त करना है। तो इसके लिए पुलिस बलों की संख्या को मौजूदा से दोगुनी करनी होगी, यानी दो लाख से ज़्यादा पुलिस कर्मियों की बहाली होने पर ही बिहार राष्ट्रीय औसत तक पहुंच पाएगा। वर्तमान में बिहार पुलिस में स्वीकृत बल की संख्या एक लाख दस हजार है, जिसकी तुलना में नब्बे हजार से ज़्यादा पुलिसकर्मी मौजूद हैं। बिहार में प्रति लाख जनसंख्या पर स्वीकृत पुलिसकर्मियों की संख्या 115 है। इस मानक तक पहुंचने के लिए प्रति राज्य में एक लाख चालीस हजार के आसपास पुलिस की जरूरत पड़ेगी। तो बिहार में पुलिस बल की संख्या में काफ़ी कमी है। इसका असर आप लोग देख सकते हैं कि कुछ दिन पहले न्यूज़पेपर में दिया गया था कि पुलिस में भी दूसरे विभागों की तरह कॉन्ट्रैक्ट पर होगी रिटायर्ड सिपाही से लेकर इंस्पेक्टर तक की बहाली, यानी कि कांस्टेबल से लेकर दरोगा एवं इंस्पेक्टर तक की बहाली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होगी। और ये सिर्फ रिटायर्ड सिपाहियों के लिए थी, जो कि सिर्फ एक वर्ष के लिए होगी और ऐसा हर एक साल नहीं होगा, सिर्फ एक वर्ष के लिए किया गया, क्योंकि बिहार पुलिस में कोरोना के कारण बहाली प्रक्रिया में देरी हुई है, इसलिए ऐसा किया गया है। तो इससे एक बात तो कंफर्म है कि bihar daroga की भर्ती 2022 में जरूर आएगी। अगर बात करें 2022 में कितने पदों पर bihar daroga की भर्ती आ सकती है, तो कम से कम 2000 या अधिक से अधिक 2500 पदों पर, यानी कि 2000 से लेकर 2500 के बीच पदों पर भर्ती आप लोगों को देखने को मिल सकती है। तो 2000 से लेकर 2500 पदों के बीच आप लोगों को भर्ती bihar daroga की 2022 में देखने को मिल सकती है। अगर बात करें 2022 में भर्ती कब तक आ सकती है, तो 2446 वालों का ट्रेनिंग 28 फरवरी से शुरू किया गया, इनका एक साल का ट्रेनिंग होगा, यानी कि 2023 के फरवरी तक इनका ट्रेनिंग हुआ। उसके बाद 2213 वालों का ट्रेनिंग शुरू किया जाएगा। तो 2213 वालों का 24 अप्रैल को मेंस एग्जाम लिया जाएगा। उसके बाद एक महीने के बाद इनका रिजल्ट दिया जाएगा। उसके बाद फिजिकल टेस्ट इनका लिया जाएगा। तो इन सभी प्रक्रिया में समय तो जरूर लगेगा, इसलिए bihar daroga की 2022 में आप लोगों को नई भर्ती अगस्त से लेकर सितंबर तक देखने को मिल जाएगा। अगस्त से लेकर सितंबर तक bihar daroga की नई भर्ती 2000 से लेकर 2500 के बीच पोस्टों पर नई भर्ती आप लोगों को अगस्त से लेकर सितंबर तक देखने को मिल जाएगा। इससे पहले भी नई भर्ती आ सकती है, लेकिन अगस्त से लेकर सितंबर तक जरूर आप लोगों को bihar daroga की नई भर्ती 2022 में देखने को मिल जाएगा। इसके लिए अब आप लोगों को थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। तो bihar daroga नई भर्ती के लेटेस्ट जैसे को और लेटेस्ट अपडेट आएगी, हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।